मैं जब मार्केट से वापस आई तो मैंने देखा कि kitchen में कोई है और बहुत ज़्यादा आवाज़ें आ रही थी। तो मैंने जा कर के देखा तो मैंने देखा कि मम्मी गरम तवे के ऊपर नमक डाल रही थी। तो मैंने जा कर के मम्मी से पूछा, मम्मी ये क्या कर रही हो आप, तवे के ऊपर नमक डाल के ये कौन सी रेसिपी बनाने की कोशिश कर रही हो? तो मम्मी बोली, नहीं नहीं, ये मैं रेसिपी नहीं बना रही हूँ, बहुत ही कमाल की चीज़ बना रही हूँ जिससे कि सभी महिलाओं के घंटों के काम मिनटों में होंगे और जो सालों की परेशानी है वो चुटकियों में ख़त्म हो जाएगी। मैंने बोला, अच्छा मम्मी ऐसी बात है। तो बोलते ही बोलते मम्मी ने क्या किया कि इस पर दो से तीन चम्मच इस पर नमक डाल दिया। जी हाँ फ्रेंड्स, काला नमक था, आप कोई सा भी नमक डाल सकते हैं, चाहे वाइट साल्ट हो चाहे ब्लैक साल्ट हो। Then उसके बाद मम्मी ने तीन से चार ड्रॉप इसमें ऑयल डाल दिया। आप इस जगह कोई सा भी ऑयल डाल सकते हैं। मम्मी ने मस्टर्ड ऑयल डाला और गैस फ्लेम हाई था और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दिया। Then उसके बाद इसमें मम्मी ने दो लौंग ली और दो लौंग डालनी। तो मैंने मम्मी से पूछा, मम्मी आखिर ये क्या बना रही हो, मेरे तो कुछ समझ आ नहीं रहा है। तो मम्मी बोली, शांति से तुम खड़ी रहो और देखती जाओ मैं क्या बनाने की कोशिश कर रही हूँ, बहुत ही कमाल की चीज़ बना कर के तैयार करूँगी। मैंने बोला अच्छा। तब तक मम्मी ने एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का भी इसमें डाल दिया और तवे के ऊपर से धुआं आने लगा। मैंने बोला, मम्मी ये क्या कर रही हो, ये तो तवा जलने लगा। मम्मी बोली, नहीं नहीं, हमें इसमें धुआं ही करना है। मैंने बोला अच्छा मम्मी। तो तब तक मम्मी ने तीन से चार काली मिर्च ली और वो भी इसमें डाल दी। मैंने बोला, पता नहीं मम्मी आप क्या बना रही हो, इसमें तो सारे गरम मसाले डालती जा रही हो, आखिर क्या रेसिपी बना के तैयार कर रही हो। मम्मी बोली, मैंने पहले भी तो बताया मैं कोई रेसिपी नहीं बना रही हूँ, बहुत ही कमाल की चीज़ बना रही हूँ। तब तक मम्मी ने क्या किया कि दो तेज़ पत्ते लिए और उसको टुकड़े कर करके इसमें डाल दिया। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मम्मी घुमाने लगी। इससे क्या हुआ, तवा गर्म था तो ये सारे के सारे जो तेज़ पत्ता थे वो सुलगने लगे और इसमें से धुआं उठने लगा। तो फ्रेंड्स कंटिन्यू इसे चलाते रहना है, चलाते रहना है ताकि जो तेज़ पत्ते हैं वो अच्छे से सभी तरफ से ये हीट पकड़ने लगे। और आप लोग देखेंगे इसमें धुआं उठने लगा है, तो हमें धुआं ही इसमें उठाना है। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर दोबारा से मम्मी से क्वेश्चन कर दिया, मम्मी आखिर ये कर क्या रही हो, मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, इस धुएं से आके क्या करोगी। मम्मी बोली, बस तुम देखती जाओ, रिजल्ट देख कर के तुम भी कहोगी वाह मम्मी ये तो बहुत ही कमाल की चीज़ बनाई है। मैंने बोला अच्छा मम्मी चलो मैं देख ही लेती हूँ। फिर क्या है, मैं देखती जा रही थी देखती जा रही थी और तब तक मम्मी बोली चलो चलो मुझे माचिस ला के दो। तो मैंने माचिस ला के दी और मम्मी ने इसमें थोड़ी सी आग लगा दी। मैंने बोला मम्मी ये क्या किया आपने, तो आग लगा दी है kitchen में। मम्मी बोली देखो देखो मैं इससे धुआं करूँगी। मैंने बोला अच्छा तो इससे क्या करोगी मम्मी। मम्मी बोली अब मैं चलो तुम्हें बताती हूँ अब इससे क्या करना है। अब इसके बाद जो इसमें हमने आग लगाई है ये थोड़ी देर बाद सारे तेज़ पत्ते जल जाएंगे, उसमें अच्छा खासा धुआं उठने लगेगा।
और इस तवे को लेकर के हमें अपने घर के कर्टेन्स के पीछे, दरवाजे के पीछे, डोर के पीछे सभी जगह हमें घुमा देना है, जिससे कि बेड के नीचे, जिससे कि आपके घर में जहाँ जहाँ मच्छर होंगे, मक्खी होंगी, बैक्टीरिया होंगे, वो सारे मर जाएंगे। सर्दियों के टाइम में अक्सर करके अभी मच्छर बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, जिससे कि डेंगू बहुत ज़्यादा हो रहा है और बच्चे बीमार पड़ रहे हैं। तो हमें छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक को फॉलो कर लेना चाहिए अपने घर पे, जिससे कि मच्छी मच्छर मक्खी सब कुछ मर जाए, हमारे घर में कुछ भी ना बचे। तो फ्रेंड्स, इस वाले धुएं को आप अपने घर के सभी कॉर्नर में घुमा दीजिए, इससे आपके घर में मक्खी मच्छर कुछ भी नहीं रहेंगे। तो फ्रेंड्स, ये वाली वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर अगर आप लोग फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना और अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ वीडियो को शेयर तो ज़रूर ही कर देना। और फ्रेंड्स, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको आज की वीडियो कैसी लगी और आप किस कोने से इस वीडियो को देख रहे हैं, तो जिससे कि मैं आप लोगों का thank you बोल सकूं। Thank you and bye bye.